ये छह थे factors determining elasticity of demand, ठीक है। अब इसके आगे देखो, seventh point, share in total expenditure. देखो जो फैमिलीज होती हैं वो लोग क्या करती हैं, एक अमाउंट अपना निकाल के रखती हैं कि इतना ही हमको खर्चा करना है, बजटेड रहता है, ठीक है। इंडिया में सबसे बड़ा इशू इनकम फैक्टर्स में क्या होता है, जो जॉब अर्निंग्स होते हैं या middle class, lower middle class, upper middle class में डिवाइड किया है यहाँ की गवर्नमेंट ने, ठीक है। जैसे अपने यहाँ राशन कार्ड्स भी हैं तो बीपीएल के अलग हैं और फिर जनरल कैटेगरीज के अलग हैं, है सबके पास, बट उसको डिवाइड कर दिया है गवर्नमेंट ने, ठीक, इनकम के अकॉर्डिंग। सेम वैसे गवर्नमेंट ने एक low middle class, upper middle class और हाई मिडिल क्लास ऐसे करके उसको डिवाइड किया। तो क्यों किया है, वो भी इनकम बेसिस पे किया है। तो फैमिलीज के बजट्स होते हैं तो उनका टोटल एक्सपेंडिचर है, तो वो लोग किस चीज में एक्सपेंडिचर मतलब खर्चा, तो कितना शेयर वो लोग देना चाहते हैं, तो ये भी डिपेंड करता है। तो जब ऐसी सिचुएशन में जब डिमांड होती है तो वो होती है इनइलास्टिक। इनइलास्टिक की मीनिंग बताऊं, कल बताई थी मैं आप लोगों को, बताओ। नंबर ऑफ यूजेस, ये भी शायद डिस्कस किया था कल। हाँ, डिफरेंट यूजेस और नंबर ऑफ यूजेस तो एक ही बात है इसमें। नेक्स्ट देखो, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, ये भी हो गया था, अपॉर्चमेंट ऑफ इनकम करके दिया है। कंज्यूमर बिहेवियर मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि कंज्यूमर का बिहेवियर क्या है,
मैम तो बिहेवियर और नेचर में क्या डिफरेंस है?
बताओ क्या डिफरेंस है। नेचर क्या होता है किसी का, बताओ। कल क्या बताया था मैंने आप लोगों को उसके उसमें हैबिट में, कल कुछ एक्सप्लेन तो किया होगा मैंने हैबिट में, बताओ क्या किया था। कोई भी, कोई भी बता सकता है? यहाँ पे उसके टेस्ट और प्रेफरेंस की बात हो रही है बिहेवियर में।
नेक्स्ट देखो इनकम लेवल, अच्छा ये हो गया था अपॉर्शनमेंट ऑफ इनकम लेवल, ठीक है। अब देखो इनकम लेवल और एक चीज और लिख रही हूँ साथ में, और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, दो चीज अलग हैं। ये नाइन्थ और टेंथ पॉइंट में इनकम लेवल लिखा है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, और ये देखो जो ये सिक्स पॉइंट लिखा है अपोर्शन ऑफ इनकम, तो ये अपोर्शन ऑफ इनकम ये हो जाएगा टेंथ वाला डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम पे। और इनकम लेवल पे क्या बताएँगे आप लोग? इनकम लेवल पे सपोज जैसे कोई अपर मिडिल क्लास वाला है तो प्राइस में अगर थोड़ा बहुत चेंजेस होता है तो उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन वही जो, अ, मिडिल क्लास फैमिली से होगा या जो पुअर मैन होगा, अगर सडनली प्राइस बढ़ जाएगा तो वो फ्रूट्स लेने के लिए भी सोचता है। तो इनकम लेवल, तो यहाँ पे इनकम पे डिपेंड करता है रिच और पुअर पे, तो ये भी डिमांड को बहुत ज्यादा इफेक्ट करेगा। इनकम लेवल के बाद देखो जॉइंट डिमांड, कोई कोई ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो जॉइंट डिमांड को कर, वो करते हैं, मतलब दो चीजों की डिमांड एक साथ, जॉइंट डिमांड। तो जिन जॉइंटली डिमांडेड गुड्स होते हैं तो उस पे क्या होता है, ऐसी डिमांड होती है लेस इलास्टिक। लेस इलास्टिक मतलब वो जो रिलेटिवली वाला था ना लेस देन वन, वो कल जो डिग्रीज पढ़ा था उसका जो था लेस इलास्टिक डिमांड होती है किसकी, जिनमें जॉइंट डिमांड्स होती हैं। लेस इलास्टिक या जॉइंट डिमांड के एग्जाम्पल देखो, अगर आप लोग समझो पेन ले रहे हैं तो कौन सी पेन, जो इंक वाली पेन होती है, तो उसके साथ आपको इंक चाहिए, तो जॉइंटली डिमांडेड गुड्स। ऐसे ही कोई एग्जाम्पल दे सकते हैं आप लोग? ये फाउंटेन पेन की बात हो रही है। या फिर मशीन्स जो परचेज करते हैं तो उसके साथ बहुत सारी चीज होती है, ऑयलिंग, ग्रीसिंग, तो ये जॉइंट डिमांड को करते हैं। तो ऐसे जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी जो डिमांड होती है वो लेस इलास्टिक में चले जाती है। लेस इलास्टिक जो लेस देन वन वाला एक जो पॉइंट स्टडी किया था।
Future expectations about price changes. Future expectations होते हैं, ये भी लोगों के नेचर में रहता है कि अगर अभी प्राइस कम हो रही है, अगर हम फॉल इन प्राइस एक्सपेक्ट करते हैं तो डिमांड क्या हो जाएगी? इलास्टिक। लेकिन जब अपन राइज इन प्राइस कर रहे हैं एक्सपेक्ट, तो डिमांड will be inelastic. बस यही थे फैक्टर्स डिटरमाइनिंग अबाउट
मैम लेकिन मैम
IMPORTANCE. देखो आप, importance of the study of elasticity of demand. कुछ पॉइंट्स इसके भी डिस्कस किए थे हमने कल। क्या क्या डिस्कस किए थे बताओ? फर्स्ट करवाई थी ना फॉर द मोनोपोलिस्ट, याद आया? फॉर फाइनेंस मिनिस्टर, कौन है फाइनेंस मिनिस्टर? कल बताया था ना, बताओ।
निर्मला सीतारमन।
हाँ, फॉर फाइनेंस मिनिस्टर का बताया था। और क्या बताया था बताओ कल? इंटरनेशनल ट्रेड का बताया था। और क्या बताया था?
देखो फॉर the businessman उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को स्टडी करना उसके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बिजनेसमैन ही क्या करते हैं, गुड्स को प्रोडक्शन के लिए लेके आते हैं, तो उसको स्टडी ऑफ डिमांड जब वो करेगा, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की जब वो स्टडी करेगा तो उसको हेल्प करेगा ना कि कौन से कब प्राइस कट करना है, कब प्राइस को बढ़ाना है और कौन सी डिमांड इलास्टिक है तो उसमें वो कितना प्राइस रख सकता है। तो ये फॉर बिजनेसमैन के लिए हेल्प रहेगा। देखो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज कौन सी होती है, for, uh, determination of prices of joint products. Joint products जैसे कॉटन है तो कॉटन सीड्स हैं, अगर वूल है, देखो कॉटन, तो कॉटन के साथ क्या आता है, कॉटन सीड्स। वूल किससे मिलता है, वूल पता, शिप है ना, तो ये कौन से कैटेगरी में आता है, देखो देखा क्या लिखा मैंने, या फिर वीट है तो वीट के साथ स्ट्रॉ, तो ये होते हैं जॉइंट डिमांड्स। तो इसलिए ये जरूरी नहीं होता है कि कभी-कभी जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की वजह से करें। कभी-कभी जो इन सब के जो सेलर्स होते हैं, किसी को कम में बेचेंगे, किसी को ज्यादा में बेचेंगे, तो उनको क्या रहता है, बस ओवरऑल अपनी कॉस्ट निकालने से मतलब होता है। तो कभी-कभी जॉइंट प्रोडक्ट्स के टाइम पे भी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की स्टडी करना मैटर होता है। जैसे आप लोग वो क्या बोलते हैं, कोकोनट, कोकोनट लेते हैं कि नहीं आप लोग? और कोकोनट वाटर वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है?
Yes ma'am.
जॉइंट डिमांड, एक का प्राइस है कम लेकिन उसको कॉस्टली में बेचा जा रहा है कोकोनट वाटर को, और कोकोनट जिसकी डिमांड होती है फॉर the क्या स्वीट्स के लिए या घरों में कुछ बन रहा है तो उसका प्राइस कम है कंपैरिजन किसके, वाटर के। तो प्राइस उनके ऊपर रहता है कि वो लोग कैसे निकाल रहे हैं। तो ये होता है जॉइंट प्रोडक्ट्स। फिर एक है इसमें for explaining the For explaining the paradox of poverty in the midst of plenty. इसका मतलब कोई बता सकता है? देखो, जो गवर्नमेंट है ना, वो इस थ्योरी को यूज करती है फॉर फार्मर्स। देखो बताती हूँ कैसे। सपोज फार्मर, फार्मर्स के साथ क्या होता है, और टोमेटो वाला एग्जाम्पल देखो, जब उसका बहुत कम प्राइस में जाता है, बहुत कम प्राइस में क्या होता है, जैसे बहुत सारा खेती हुआ है टोमेटो का, तो प्राइस सडनली क्या हो जाता है मार्केट में, कम हो जाता है। ऐसे एक एक दो दो रुपए में केजीज के उसमें बिकते हैं। फिर क्या होता है, टमाटर रास्ते में किस, जो किसान होते हैं वो लोग ऐसे गिरा के चले जाते हैं क्योंकि उनको उनका प्राइस नहीं मिलता है। होता है कि नहीं होता है?
Yes ma'am.
तो इस कॉन्सेप्ट के लिए पैराडॉक्स ऑफ पॉवर्टी ये वर्ड यूज किया है गवर्नमेंट ने कि हमारे उसमें कंट्री में जो फार्मर्स इतनी मेहनत करके जब उसको वो करते हैं, टोमेटोज वगैरह जब बनाते हैं, ठीक है। अभी भी देखो वीट, वीट का एग्जाम्पल देखो, जिस दिन अच्छ-, जिस साल अच्छी खासी खेती होगी ना, तो वो लोग सोचते हैं कि अच्छा खासा हम अर्न करेंगे, पर पता है बीच में जो ट्रेडर्स होते हैं, जो बिजनेसमैन होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, उस पे पता है कि इतना सारा हो गया है और स्टोरेज में रखे रखे वो तो खराब ही हो जाना है, तो अब उनसे ना जानबूझ के कम प्राइस वो करते हैं चार्ज, तो बेचारों को क्या करना पड़ता है, कम उसमें देना पड़ता है, तो उनका लॉस ही हो जाता है, तो और उनका पावर्टी बढ़ते जाता है। तो इस कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया जाता है इससे। आ रहा है समझ में? ये जो फार्मर्स और जो टोमेटो वाला मैंने बताया, तो अब देखो जब उनको उससे के प्राइस कम मिलते हैं तो उनके लिए क्या है, डिजास्टर हो गया फॉर फार्मर्स। डिजास्टर है कि नहीं फार्मर्स के लिए बताओ? डिजास्टर फॉर फार्मर्स हुआ तो अब क्या हुआ, उनको पावर्टी का सामना करना पड़ेगा।
Yes ma'am.
तो बस यही जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का जो कॉन्सेप्ट है, उनकी पावर्टी को एक्सप्लेन करने का एक तरीका है और कुछ नहीं है। क्योंकि इसमें जो डिमांड हो जाती है वो क्या हो जाती है, इनकी इलास्टिक होती है कि इनइलास्टिक होती है, बताओ? इसमें इनकी डिमांड क्या होगी, इलास्टिक की इनइलास्टिक?
इलास्टिक।
इनइलास्टिक।
क्या लोग वीट खाना कम कर देंगे इंडिया जैसी कंट्री में? चाहे तुम प्राइस कम करो चाहे तुम प्राइस ज्यादा करो, डिमांड उतनी ही रहेगी इंडिया में। लेकिन जो बीच में ट्रेडर्स और मिडलमैन होते हैं वो लोग इनके प्राइस को मैनिपुलेट करते हैं, तो प्रॉस्पेरिटी की जगह फार्मर्स फेस करते हैं डिजास्टर कि उनको प्राइस कम दिया जाता है। तो गवर्नमेंट कहती है कि वीट की डिमांड तो उतनी ही है जितनी रहती है, बल्कि और बढ़ते जाती है, क्योंकि वीट के इतने फायदे हैं जो इंडिया में देखे गए, अब दूसरी कंट्रीज इसको फॉलो कर रही है, लेकिन उसकी डिमांड इनइलास्टिक होने की वजह से भी उसका प्राइस बढ़ता नहीं है, बल्कि फार्मर्स को क्या फेस करना पड़ता है, प्राइस कम मिलता है, डिमांड उसकी उतनी है बल्कि डिमांड सोचो बढ़ते ही जा रही है, फिर भी उनके लिए जो प्राइस है वो बढ़ नहीं रहा है, और इससे उनको जो पावर्टी का वो लोग जो फेस कर रहे हैं, तो बस इसलिए उस कॉन्सेप्ट को यूज किया गया है। तुम उसको वैसे मत देखो बेटा कि मैडम डिमांड तो इनइलास्टिक है तो वो तो रिच होना चाहिए, नहीं, गवर्नमेंट बोल रही है, देखो इस हेडिंग का मतलब समझो, इंपॉर्टेंस क्या है इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। यहाँ पे मैंने एक वर्ड लिखा है स्टडी, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड को स्टडी करने के क्या फायदे हैं, तो उसका एक फायदा ये है कि जो फार्मर्स हैं उनके साथ बहुत गलत हो रहा है, तो हम उससे ये समझ रहे हैं, एक काइंड ऑफ रिसर्च की बात हो रही है यहाँ पे, वो वाली इंपॉर्टेंस की बात नहीं हो रही है जो अपन आज तक पढ़ते आ रहे हैं। ये importance of study here means हम रिसर्च की बात कर रहे हैं। आया समझ में?
Yes ma'am.
यहाँ पे रिसर्च की बात हो रही है। नेक्स्ट देखो बेटा इसमें, for taking over public utility services. Public utility services कौन कौन सी है बताओ? जैसे इलेक्ट्रिसिटी है, गवर्नमेंट कंट्रोल होती थी पहले, हाँ, water supply, gas connections,
Water supply.
ये अपने सीजी में गैस कनेक्शंस नहीं होते हैं, अपने आप को यहाँ एलपीजी सिलेंडर्स मिलते हैं, लेकिन गुजरात वगैरह में गैस के कनेक्शंस होते हैं। एक पाइपलाइन होती है, उसके थ्रू हर मंथली बिल जाता है। सुना है आप लोगों ने?
Yes ma'am.
सुना है कि नहीं सुना है? फर्स्ट टाइम सुन रहे हो?
मैम फिर से रिपीट करना तो इधर थोड़ा नेटवर्क कनेक्ट वो हो रहा था।
ये जो गैस कनेक्शन है ना, अपने यहाँ देखो एलपीजी सिलेंडर्स आते हैं घर घर पे, आते हैं कि नहीं आते हैं? तो लेकिन ना जो गुजरात स्टेट है वहाँ क्या है पता है, पाइपलाइन बिछी हुई है, उसका वो लोग मंथली मीटर जैसे बिल पे करते हैं, जैसे अपन इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करते हैं ना, वैसे वो लोग मंथली बिल पे करते हैं पाइपलाइन के थ्रू। पता है आप लोगों को?
यस मैम मैम फॉरेन्स में भी शायद ऐसी ही है वहाँ ऐसा गैस वाला नहीं लेते।
ऐसे ही होता है, हाँ। नहीं लेते। ये, ये इंडिया में मतलब सबसे अगर डेवलप्ड में देखा जाए तो गुजरात, और कौन सा है डेवलप्ड स्टेट में बताओ?
दिल्ली।
दिल्ली नहीं, दिल्ली में तो एलपीजी सिलेंडर यूज होता है।
तमिलनाडु।
हाँ, तमिलनाडु में होता है। तुक्का मार रहे हो? चलो अच्छा था तुक्का। वाटर भी कनेक्शंस के थ्रू मिलता है वहां पे भी, है ना। तो पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज का प्राइस डिसाइड करने के लिए, ताकि क्या होता है, जो प्राइवेट, जो इंडिविजुअल्स, जो प्राइवेट कंपनीज हैं वो एक्सप्लॉइट ना करे कंज्यूमर्स को, तो सोशल वेलफेयर को ध्यान में रखते हुए उसकी डिमांड के अकॉर्डिंग उनके प्राइस को डिसाइड किया जाता है for the government for taking over public utility services, और इनकी प्राइसिंग के लिए भी, फॉर प्राइसिंग ऑफ, इसलिए भी इसकी स्टडी की जाती है कि क्या प्राइस होना चाहिए। देखो मैंने ब्रैकेट में लिखा है रिसर्च, तो मतलब एक काइंड ऑफ रिसर्च या स्टडी करती है गवर्नमेंट, और इनके प्राइसिंग के भी, for pricing of public utility services. Next देखो, rates of foreign exchange, determination of rates of foreign exchange. देखो फॉरेन एक्सचेंज क्या होता है, फॉरेन जो करेंसी हम इंडिया में फॉरेन करेंसी कैसे आता है, यहाँ के जो एनआरआईज वगैरह होते हैं वहाँ, यहाँ वो लोग जो वहाँ पे इनकम अर्न करते हैं, तो जब यहाँ पे वो लोग पैसे भेजते हैं तो वो करेंसी में भेजते हैं, या फिर जब अपन इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, मतलब यहाँ का चीज वहां बेचना, तो हमको भी उसके बदले में क्या मिलता है, फॉरेन रेट्स मिलता है। तो उसी elasticity of elasticity of demand को गवर्नमेंट इसलिए भी रिसर्च करती है या स्टडी करती है कि वो रेट्स को क्या कर सके, डिटरमाइन कर सके। क्लियर है यहाँ तक?
बाकी के पॉइंट्स हमने डिस्कस किए थे कल, तो वो दो तीन पॉइंट्स उसमें और ऐड करेंगे आप लोग। तो इसमें इतना ही था इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में। हाँ, एक कॉन्सेप्ट इसमें से हम पढ़ेंगे, जैसे मैंने ये अभी अपन पढ़ रहे थे प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, अब कल अपन पढ़ेंगे इनकम इलास्टिसिटी और क्रॉस इलास्टिसिटी, ठीक है।